ये microwave oven का दूसरा वीडियो है। इससे पहले मैंने इसका कुछ कंपोनेंट चेक करके आपको दिखाया था, वो सही है या फिर नहीं है, उसे हम कैसे चेक करते हैं। ये फ़ैन को चेक करके दिखाया था, ये magnetron को चेक करके दिखाया था, यहाँ पे एक lamp है वो चेक करके दिखाया था, यहाँ पे एक टेम्परेचर sensor है वो भी चेक करके दिखाया था। और यहाँ पे दो switch है, एक नीचे में यहाँ पे एक switch है और ऊपर में एक switch है। इसे किस तरीका से चेक किया चेक किया जाता है और किस कंडीशन में चेक किया जाता है, ये सारा चीज़ मैंने आपको दिखाया था। वो यदि आप वीडियो देखना चाहते हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। और आज के वर्कशॉप में मैं आपको ये ये capacitor, यहाँ पे एक diode है, वो diode और ये जो microwave oven का जो मेन transformer है वो, और फिर यहाँ पे एक फ्यूज भी है, ये सारा चीज़ मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कि इसे हम कैसे मल्टीमीटर के द्वारा चेक करते हैं। लेकिन उससे पहले इसका जो कनेक्शन है वो आपको याद करना होगा। तो हम क्या किए हैं, एक पेज पे इसका हम पूरा सर्किट डायग्राम बना लिए हैं, क्योंकि जब हम दोबारा इसे कनेक्शन करेंगे तो इसी तरीका से करेंगे, नहीं तो मेरा transformer या फिर capacitor या कुछ भी मेरा ख़राब हो सकता है। तो अब हम निकालेंगे इसे, सॉरी इसे हम इसमें से निकाल के ही मैं आपको अच्छे से चेक करके दिखाऊंगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही कॉम्पैक्ट जगह है, आपको ठीक से समझ में नहीं आएगा। तो हम सारा वायर को इसमें से पहले निकाल देंगे और स्क्रू को निकालने के बाद इसमें से capacitor और transformer, diode और एक फ्यूज है, हम सारा चीज़ इसमें से निकाल लेंगे। उसके बाद मैं आपको बाहर में से मल्टीमीटर के द्वारा सारा चीज़ चेक करके दिखाऊंगा प्रॉपर वे में कि किस तरीका से हमें चेक करना है कि मेरा capacitor जो है, diode और transformer जो है, transformer जो है वो सही है या फिर नहीं है। तो transformer को निकालने के लिए यहाँ पे चार स्क्रू लगा हुआ है बाहर की तरफ, इस हम चार स्क्रू को ओपन कर लेंगे। सबसे पहले हमें दो स्क्रू को नीचे से ओपन कर लेना है और ऊपर का स्क्रू ओपन करने से पहले हमें पकड़ लेना है, क्योंकि ये जो transformer है बहुत ही हैवी होता है, नीचे गिरेगा तो इसका अंदर का कंपोनेंट टूट सकता है। तो जैसा कि आप देख सकते हो, मैंने इस transformer को, ये capacitor और diode को हम बाहर निकाल दिए ताकि आप आपको दिखने में भी सुविधा हो और आप आसानी से इसे समझ सको। तो सबसे पहले मैं इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। ये इनपुट सप्लाई इसमें देते हैं, ये प्राइमरी कॉइल है और ये बीच में एक कॉइल है और ये मेरा सेकेंडरी कॉइल है। प्राइमरी कॉइल में हम टू ट्वेंटी वोल्ट एसी सप्लाई देते हैं जो कि अपने घर में आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो मेरा तीसरा कॉइल है, इस तीसरे कॉइल के अंदर ही ये दो हज़ार के आसपास वोल्ट आता है और ये जो है बॉडी से एक तरफ जो है बॉडी से टच रहता है। तो चलिए मैं आपको मल्टीमीटर के द्वारा इसे चेक करके दिखाता हूँ इसका जो तीनों कॉइल है वो सही है या फिर नहीं है। तो मल्टीमीटर को हम क्या करेंगे, कंटिन्यूटी के रेंज पर डाल देंगे। तो कंटिन्यूटी के रेंज पर यहाँ पे इस पर एक light भी जलता है और एक बीप बीप का आवाज़ भी आता है। तो सबसे पहले इसका जो प्राइमरी कॉइल है, सबसे नीचे वाला कॉइल जिसमें हम टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई देते हैं, उसे चेक करेंगे। यहाँ पे बीप का आवाज़ आना चाहिए, देख सकते हो बीप का आवाज़ भी आ रहा है और light जल रहा है, मतलब कि प्राइमरी कॉइल जो है वो मेरा सही है। अब इसे हम इसके बॉडी से कनेक्ट करेंगे। देख सकते हो बॉडी यानी कि यहाँ पे जो कॉइल है तीसरा कॉइल, इसमें इसमें बीप नहीं आना चाहिए, कंटिन्यूटी नहीं आना चाहिए। और दूसरा कॉइल जो है इसमें भी कंटिन्यूटी नहीं आना चाहिए, मतलब कि ये कॉइल मेरा पूरा प्रॉपर प्रॉपर सही है। अब हम दूसरे कॉइल को चेक करते हैं। दूसरे कॉइल को चेक करने पे भी यहाँ पे बीप का आवाज़ आना चाहिए। आप देख सकते हो ये मल्टीमीटर में एक फीचर्स दिया है कि इसमें light जलता है, मतलब कि ये कंटिन्यूटी इसका सही है।
दूसरे कॉइल में कंटिन्यूटी आ रहा है, मतलब मेरा दूसरा कॉइल सही है, दूसरा कॉइल से पहला कॉइल और तीसरा और तीसरा कॉइल में आपस में टच करके देखेंगे, उसमें कंटिन्यूटी नहीं आना चाहिए, मतलब कि मेरा दूसरा कॉइल भी सही है। अब हम तीसरा कॉइल को चेक करेंगे तो तीसरा तीसरा कॉइल जो है उसका वाइंडिंग है बहुत बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स है, तो इसमें आपको कंटिन्यूटी नहीं शो करेगा। तीसरा कॉइल में लार्ज नंबर ऑफ टर्न्स होने के कारण इसमें आपको कंटिन्यूटी नहीं शो करेगा, तो आपको इसमें कुछ वैल्यू दिखेगा। तो यहाँ पे 120 ओम से लेके 200 ओम के आसपास होना चाहिए। इसका मतलब आपका जो तीसरा कॉइल है वो भी सही है। चलिए मैं आपको इसे फिर से चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 162 ओम आ रहा है, मतलब कि ये जो मेरा तीसरा कॉइल है वो भी सही है। और तीसरा कॉइल से हम पहला कॉइल और दूसरा कॉइल में भी टच करके देखेंगे, उसमें कंटिन्यूटी आपका नहीं आना चाहिए, मतलब कि ये कॉइल प्रॉपर सही है। मतलब कि मैंने आपको transformer चेक करके दिखा दिया और मेरा transformer प्रॉपर सही है। अब हम इस capacitor को और diode को चेक करके देखेंगे। यहाँ पे ये जो diode है इसमें लगा हुआ है स्पिन में, तो इसे हम निकाल देते हैं और इसे हम सबसे पहले हम capacitor को आपको चेक करके दिखाएंगे। तो capacitor में जो ब्लैक कलर का लगा हुआ है वो एक फ्यूज लगा हुआ है, उसे भी मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा। तो कंटिन्यूटी के रेंज पे ही आपको चेक करना है। हम इसके दोनों पिन पे लगाएंगे capacitor के, तो यहाँ पे आपको बीप का आवाज़ नहीं आना चाहिए। देख सकते हो बीप का आवाज़ नहीं आ रहा है। फिर हम इसके बॉडी से लगाएंगे, तो बॉडी से भी बीप का आवाज़ नहीं आना चाहिए, इसका मतलब मेरा capacitor है वो सही है। और जब कैप-, जब capacitor को ज़मीन पर रखते हो तो वो हिलना नहीं चाहिए, मतलब कि उसका जो स्मूथनेस है नीचे वाला बॉडी वो पूरा प्रॉपर ज़मीन में टच होना चाहिए, मतलब कि आपका capacitor वो फटा हुआ नहीं है। अब हम इसको इस सॉरी इस फ्यूज को चेक करेंगे तो यहाँ पे कंटिन्यूटी आना चाहिए, मतलब कि इसके अंदर जो फ्यूज लगा हुआ है वो मेरा सही है। अब इसे भी हम साइड कर देते हैं। अब हम इस diode को चेक करेंगे। diode को हम दो तरीका से चेक करके मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले हम इसे diode, diode के diode पे डाल देते हैं मल्टीमीटर को, और उसके बाद मैं आपको diode का चेक करके दिखाता हूँ। इसके, इसके पिन में जब हम लगाएंगे तो इसमें ज़रा भी कोई भी वैल्यू नहीं आना चाहिए। फिर इसे प्रोब को अब हम चेंज करेंगे या फिर diode को, diode को रोटेट कर देते हैं। अब हम इसे चेक करेंगे, इसमें कोई भी वैल्यू नहीं आना चाहिए, मतलब कि ये मेरा diode सही है। अब, अब हम क्या करेंगे, इस मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी के रेंज पर डालेंगे। अब फिर से सेम कंडीशन सेम, सेम इसी तरीके से चेक करके देखेंगे, इसमें भी आपको कोई वैल्यू नहीं आना चाहिए। इसका मतलब है कि आपका जो diode है वो भी सही है। देख सकते हो इसमें बीप का आवाज़ नहीं आ रहा है और कोई वैल्यू भी नहीं आ रहा है। इसमें भी आप देख सकते हो बीप का आवाज़ भी नहीं आ रहा है, कोई वैल्यू नहीं आ रहा है। इसका मतलब मेरा जो diode है वो भी सही है। Thanks for watching the video.